हेलो गाइस, लास्ट टाइम मैं बायोमोलिक्यूल्स पे डिस्कशन किया था। इस बार हम एनडीए में जो क्वेश्चंस आए थे प्रीवियस ईयर में उसके ही बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन टॉपिक अलग हुआ। टॉपिक हुआ यहाँ पे Organisation of Plants and Animals. ठीक, इसी में हम physiology भी देखेंगे, physiology of plants या फिर reproduction of plants. इसी में हम देखेंगे कि इस टॉपिक के ऊपर कौन-कौन से क्वेश्चंस आए, उन पे हम डिस्कशन करेंगे एवरी ऑप्शन पे। ठीक, तो देखते हैं। First question, sickle cell anaemia is disease cause due to abnormality in. अब सिकल सेल एनीमिया ये डिसीज होगा, ये किसकी वजह से फॉर्म होगा, किसमें एबनॉर्मेलिटी फॉर्म होगा, किसका फंक्शन नॉर्मल नहीं होगा तो ये डिसीज फॉर्म होगा सिकल सेल एनीमिया। तो पहले जान लेंगे कि एनीमिया, इसे सिकल सेल एनीमिया नाम क्यों दिया। तो एनीमिया, एनीमिया ये रिलेटेड टू ब्लड। एनीमिया किसे कहेगी कि जो ब्लड होगा आरबीसीज, आरबीसीज का काम हमारे बॉडी में क्या होगा, specially oxygen binding, specially oxygen binding का ये काम करेगा। अगर आरबीसीज का काम जो है वो ये नहीं करेगा, यानी ऑक्सीजन बाइंडिंग का काम है तो ऑक्सीजन बाइंड तो करना चाहिए लेकिन नहीं करेगा, लेकिन नहीं करेगा, ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी होगा लेकिन यहाँ पे आरबीसीज ऑक्सीजन बाइंड नहीं करेगा, तो ऐसे कंडीशन को हम एनीमिया कहेंगे, दमा भी कहते हैं, या फिर सांस लेना या फिर सांस फूल जाना, इसकी वजह से ये फॉर्म होगा। तो ये RBCs oxygen binding capacity RBCs की कम क्यों होगा, तो ये एक रीज़न होगा सिकल सेल एनीमिया। इसमें क्या होगा, अगर नॉर्मली हम आरबीसीज का स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये ऐसा होगा, और ये न्यूक्लियस नहीं, उसका कंपार्टमेंट होगा, उसका, उम, दबा हुआ हिस-, हिस्सा होगा। आरबीसीज में न्यूक्लियस नहीं होगा, ये आरबीसीज ई न्यूक्लिएटेड सेल्स होगी। ध्यान में रखना कि आरबीसीज ये एक ऐसा ही सेल होगा कि जिसमें न्यूक्लियस नहीं होगा। ठीक, तो अगर इसको हम साइड व्यू से देखेंगे तो इसका व्यू ये ऐसे दिखेगा, इसका व्यू ये ऐसे दिखेगा, जो ये कंपार्टमेंट है तो इसको ऐसे दिखाया है ये वाला। <clears throat> ठीक, ये नॉर्मल स्ट्रक्चर होगा। अगर सिकल से हम स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसका स्ट्रक्चर ये ऐसे फॉर्म होगा, यानी अगर सिकल सेल हम देखेंगे तो इसका स्ट्रक्चर ये ऐसे फॉर्म होगा, यानी सर्कुलर स्ट्रक्चर इसका नहीं रहेगा। तो ये जो क्रिस्ट है ये फॉर्म होने वाला किसकी वजह से फॉर्म होगा, deficiency of protein, protein deficiency की, डिफिशियंसी की वजह से ये क्रिस्ट यहाँ पे फॉर्म होने वाला है। तो जब ये फॉर्म होगा तो इस आरबीसी का ऑक्सीजन बाइंडिंग कैपेसिटी लॉस हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो इसे हम क्या कहेंगे, सिकल सेल एनीमिया। तो क्वेश्चन पूछा कि एबनॉर्मलिटी ये किस में होगा, तो वाइट ब्लड सेल में नहीं होगा, वाइट ब्लड सेल में नहीं होगा, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। रेड ब्लड सेल में ठीक है, आरबीसी जो अभी एक्सप्लेन किया उसमें होगा। थ्रोम्बोसाइट, ब्लड प्लाज्मा कंपोजिशन, अब देखेंगे white blood cells, white blood cells specially क्या करेगा, वाइट ब्लड सेल्स ये प्रोटेक्शन में काम करेगा, इम्यूनिटी डेवलपमेंट का काम करेगा। W B Cs, W B Cs protection का काम करेगा, ये इम्यूनिटी डेवलपमेंट का काम करने वाला है। R B Cs oxygen binding capacity यानी एनर्जी प्रोडक्शन, जो फर्स्ट क्राइटेरिया होगा एनर्जी प्रोडक्शन, रेस्पिरेशन के बाद सर्कुलेशन में एंट्री करते वक्त आरबीसी यहाँ पे वो एंट्री करवाएंगे। <clears throat> Thrombocyte, thrombocyte ये भी क्या करेगा, एक तरह का डब्ल्यूबीसी का टाइप होगा थ्रोम्बोसाइट। इसमें न्यूक्लियस अलग-अलग तरह के होंगे, ये भी प्रोटेक्शन में काम करेगा, लेकिन फैगोसाइटोसिस ये नहीं करेगा, ये डेवलपमेंट ऑफ एंटीजन ये काम करेगा थ्रोम्बोसाइट्स। और blood plasma composition, blood plasma composition में मोस्टली एंटी कोगुलेटिंग फैक्टर्स या फिर कोगुलेटिंग फैक्टर्स इसमें प्रेजेंट होंगे ब्लड प्लाज्मा प्रोटीन में। तो डिफेक्ट ये किस में होने वाला है, जब सिकल सेल एनीमिया के बारे में या फिर किसी भी एनीमिया के बारे में हम देखेंगे तो फर्स्ट डिफेक्ट जो होने वाला है वो रेड ब्लड सेल में ही होने वाला है, आरबीसी में ही होने वाला है। जब भी एनीमिया का यहाँ पे वर्ड आएगा तो ध्यान में रखना है कि ये आरबीसी में प्रॉब्लम हो सकता है। Next, certain part of plants can be bent easily without breaking. This flexibility in certain parts like leaf and stem can be attributed to the abundance. अब <clears throat> इसमें क्या किया है, यहाँ पे देखिए कुछ प्लांट्स के पार्ट्स हो गए जो इजीली बेंड हो जाते, कुछ प्लांट्स के पार्ट हो गए जो इजीली बेंड हो जाएंगे लेकिन ब्रेक नहीं होंगे, जो इजीली बेंड हो गए लेकिन ब्रेक नहीं होगी। तो ऐसे प्लांट्स के पार्ट में होगा क्या, नीचे सेल के टाइप्स दिए, नीचे ये जो टाइप्स दिया है वो सेल का टाइप दिया है। तो एक एक देखेंगे। पैरेन्काइमा, अगर पैरेन्काइमा लिया तो इसमें मोस्टली क्लोरोफिल कंटेंट होगा, ठीक, जिसमें क्लोरोफिल कंटेंट होगा वो पैरेन्काइमा होगा। और सेल वॉल जो है वो थिन सेल वॉल रहेगा, सेल वॉल थिन रहेगा, ठीक, सेल वॉल थिन रहेगा मतलब इतना भी थिन नहीं रहेगा, होगा सेल वॉल, ठीक, सेल वॉल होगा, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा, साइटोप्लाज्म ज़्यादा कंटेंट में होगा। अगर देखा जाए तो पैरेन्काइमा में साइटोप्लाज्म सबसे ज़्यादा कंटेंट में होगा, <clears throat> तो ये एक होगा। अगर कोलेनकाइमा देखा जाए, कोलेनकाइमा इसे डेड सेल भी कहेंगे, कोलेनकाइमा को डेड सेल भी कहेंगे। अगर डिफरेंस देखा जाए पैरेन्काइमा और कोलेनकाइमा में, तो इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा लेकिन साइटोप्लाज्म बहुत कम होगा, साइटोप्लाज्म बहुत कम होगा। इसमें न्यूक्लियस होगा, साइटोप्लाज्म शायद से इतना ही होगा, इतना ही क्या है साइटोप्लाज्म, क्योंकि डेड सेल ही है, और बाकी का सारा लिग्निन कंटेंट होगा। ये क्या होगा, सारा लिग्निन कंटेंट होगा। ये डेड सेल, इसका वर्किंग स्टॉप हुआ होगा, कोलेनकाइमा होगा वो, और स्क्लेरेनकाइमा, इन दोनों के बीच में जो गैप होगा वो होगा, यानी हाफ डेड सेल भी कहेंगे इनको, इनमें इनको हाफ डेड सेल भी कहेंगे। यानी ये अगर सेल वॉल होगा, न्यूक्लियस होगा, तो इसमें आधा क्लोरोफिल होगा और आधा जो बाउंड्री ये लिया ये क्या है, लिग्निन कंटेंट, ये क्या है, लिग्निन कंटेंट। तो इसमें <clears throat> ये लिविंग होगा लेकिन कुछ हद तक ही लिविंग होगा, और बाकी ये नॉन लिविंग होगा, कुछ हद तक ही ये नॉन लिविंग के कंपार्टमेंट्स दिखाएगा, यानी ये फ्लेक्सिबिलिटी दिखा सकता है। इन शॉर्ट ये फ्लेक्सिबिलिटी क्या कर सकता है, दिखा सकता है। अगर दो स्क्लेरेनकाइमा सेल्स यहाँ पे प्रेजेंट हो गए तो ये क्या करेंगे, चिपके रहेंगे, ये ब्रेक नहीं होगी, ये फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पे दिखाने वाले। तो मोस्टली अगर देखा जाए तो क्वेश्चन में जो पूछा है फ्लेक्सिबिलिटी किससे फॉर्म होगा प्लांट के कुछ पार्ट्स में, या जैसे कि लीफ, स्टेम या फिर, अ, कोई भी फ्लावर, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी क्यों प्रोवाइड किया जाता है, तो ये स्क्लेरेनकाइमा जो है, स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगा। और अगर जाइलेम और फ्लोएम के बारे में देखेंगे तो xylem mostly water conducting tissue होगा, जो रूट से, अगर ये स्टेम होगा और नीचे रूट्स हो गए तो रूट से ऊपर के साइड में जो वाटर कंडक्ट करेगा वो कौन सा होगा, जाइलेम। <clears throat> वन वे डायरेक्शन होगा जाइलेम का, अप, नीचे से ऊपर जाएगा ये। लेकिन अगर फ्लोएम का डायरेक्शन देखा जाए, फ्लोएम अगर लीफ होगा, लीफ में जो भी क्लोरोफिल होगा वो क्लोरोफिल क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा, फूड फॉर्म करेगा, और ये फूड पार्ट के हर एक कंपार्टमेंट में शिफ्ट होगा, हर एक कंपार्टमेंट में शिफ्ट होगा। ये रूट्स में भी जाएगा, अगर रूट में नहीं होगा यानी रूट में पूरा क्लियर है तो ये फूड फिर से रिवर्स बैक करके ऊपर के इसमें शिफ्ट होगा, यानी ये टू वे डायरेक्शन होगा। फ्लोएम में जो भी फूड मटेरियल शिफ्ट होने वाला है वो टू वे डायरेक्शन में होने वाला है, अप भी और डाउन भी। लेकिन जाइलेम में सिर्फ अप डायरेक्शन में ये शिफ्ट होगा, डाउन टू अप, ठीक। <clears throat> तो इसका आंसर क्या होगा, sclerenchyma cells, half dead cells होंगे, इसकी वजह से स्ट्रेंथ या फिर फ्लेक्सिबिलिटी, अ, प्लांट्स को प्रोवाइड किया जा सकता है। नेक्स्ट अगर देखें तो which of the following statement is और आर करेक्ट, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है।
फर्स्ट लिगामेंट्स, लिगामेंट्स के बारे में दिया है, ठीक, सारे में ligaments. Ligaments are highly flexible, ligaments connects muscles and bones, ligaments contain very little matrix. अब देखिए लिगामेंट्स मतलब क्या होगा, लिगामेंट्स मतलब जो ऐसे सेल्स हो गए कि जो मसल्स और बोन्स को जॉइंट करेगी, इसकी वजह से मसल्स कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन करेगा। यानी अगर ये मस्कुलर बॉडी होगा, ये अगर मसल्स हो गए और यहाँ पे कोई बोन्स होगा, यहाँ पे कोई ये बोन होगा, तो इसको ये डायरेक्ट जॉइंट नहीं होगा, ये मसल्स यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे जॉइंट नहीं होगा। इसको जॉइंट करने के लिए पहले यहाँ पे लिगामेंट होने चाहिए, पहले यहाँ पे क्या होगी, लिगामेंट होगी, और इस लिगामेंट को ये मसल्स तब जॉइंट होंगे, इस लिगामेंट को ये मसल्स तब जॉइंट होंगे। इनका टेंसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगा, इनका जो <clears throat> पावर होगा जीने का बहुत ज़्यादा होगा, इनका सेल वॉल भी तगड़ा होगा। अब लिगामेंट आर हाईली फ्लेक्सिबल, ठीक है, ये फ्लेक्सिबल हो गए इसलिए ये सारा पोजीशन हम देख सकते हैं, यानी हमारा बॉडी जहाँ जहाँ मूव कर सकता है, जहाँ जहाँ मूव कर सकता है वो सारा मूवमेंट किसकी वजह से होगा, लिगामेंट की वजह से। तो लिगामेंट अगर होगा तो यहाँ पे मूवमेंट होने वाला है। अगर लिगामेंट में कोई प्रॉब्लम आया तो अकेला मसल्स बोन्स से, बोन्स को खींच नहीं सकता विदाउट लिगामेंट्स, ठीक है, यानी ये फ्लेक्सिबल होगा, सही है। Ligaments connect muscles and bone, ठीक है, मसल्स और बोन दोनों को ये कनेक्ट हुआ, ये भी सही है। Ligament contain very little matrix, इनको कितना भी खींचा जाए तो ये ब्रेक नहीं होगा। ब्रेक क्यों नहीं होगा, क्योंकि आउटर जो कवरिंग होगा ये टफ होगा, इनका टफ होगा मतलब इनमें मैट्रिक्स कम होगा, मैट्रिक्स कम होगा मतलब अगर ये लिगामेंट सेल होगा और ये न्यूक्लियस होगा तो इसका जो आउटर मेम्ब्रेन है वो थिक मेम्ब्रेन होगा, वो थिक मेम्ब्रेन होगा, और जो <clears throat> इनर है साइटोप्लाज्म, वो साइटोप्लाज्म कम होगा, इसे हम मैट्रिक्स कहेंगे। इसे हम क्या कहेंगे, मैट्रिक्स। तो ये मैट्रिक्स यहाँ पे कम होगा, तो इसकी वजह से ये जो टाइप है इसकी वजह से क्या होगा, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी तो आएगा लेकिन इसका टेंसिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो थर्ड ऑप्शन भी यहाँ पे सही रहेगा। तो अगर देखा जाए इसमें ऑप्शन कौन कौन से दिए, select the correct answer code, तो ऑप्शन ए एक ही सही रहेगा क्योंकि ऑल ऑफ दिस होगा। Option A one two and three ये सही रहेगा लिगामेंट के बारे में।
Which one among the following parts of blood carries out of the function of body defence. अब ये तो कुछ क्वेश्चन पहले मैंने एक्सप्लेन किया था कि which one of the following parts of blood carries out the function of body defence. Body defence में कौन सा पार्ट इसमें से, अ, इंक्लूड होगा? तो ऑब्वियसली वाइट ब्लड सेल्स, ठीक, वाइट ब्लड सेल इसमें इंक्लूड होगा। तो बाकी के ऑप्शन क्या करेगी, बाकी के ऑप्शन क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखेंगे प्लेटलेट्स, तो यहाँ पे प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स ये एक तरह के ब्रेकेबल आरबीसीज हो गए, यानी आरबीसीज के टुकड़े, ब्रेक आरबीसीज, अगर आरबीसीज हो गए उसके टुकड़े कर दिए जाए तो जो फॉर्म होगा वो क्या होंगे, प्लेटलेट्स। और ये प्लेटलेट्स जो ब्लड क्लॉट होगा उसमें इंपॉर्टेंस ही दिखाएँगे। ये प्लेटलेट्स किसमें, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को ये हेल्प करेंगे क्लॉट फॉर्म करने के लिए। हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन अगर देखेंगे तो हीमोग्लोबिन में क्या होगा, इसके नाम में दिया है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन हीम, हीम मतलब आयन, हीम मतलब iron, F E, globin, globin मतलब प्रोटीन, ग्लोबिन मतलब प्रोटीन। इसका स्ट्रक्चर लास्ट टाइम बताया था बायो, बायोमोलिक्यूल्स में। तो इसमें टू अल्फा चेन होंगे और टू बीटा चेन होंगे, ऐसे चार चेन्स होंगे, टू अल्फा और टू बीटा, और इन दोनों के बीच में ये आया आयन ग्रुप प्रेजेंट होगा। तो ये आयन क्या करेगा, ऑक्सीजन बाइंडिंग का काम करेगा, यानी हीमोग्लोबिन ऐसे प्रोटीन्स होंगे कि जो ऑक्सीजन बाइंड का काम करेंगे, ठीक। और रेड ब्लड सेल्स, ये पूरा कंसेप्ट, ये पूरा बल्क जो बोलेंगे इसे आरबीसी कहेंगे, ठीक। यानी आरबीसी इसमें हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होगा, और अगर आरबीसी को ब्रेक किया जाए तो उससे प्लेटलेट्स फॉर्म होंगे, और आरबीसी को छोड़ के जो वाइट ब्लड सेल्स होंगे वो डिफेंस में काम करेंगे हमारे बॉडी के, ठीक। तो इसका आंसर जो होगा वो डब्ल्यूबीसी होगा, ठीक। Consider the following statement in relation to plant tissue chlorenchyma, ठीक। अब क्लोरेनकाइमा के बारे में अगर देखा जाए तो ये एक टाइप होगा पैरेन्काइमा का, ठीक। यानी हमने देखा पैरेन्काइमा जो ये वाला, ठीक, ये सेल पैरेन्काइमा, ये पैरेन्काइमा के टाइप्स होगी, ये पैरेन्काइमा का टाइप्स होगा। कहाँ गई, हाँ, क्लोरेनकाइमा जो होगा ये पैरेन्काइमा का एक टाइप होगा। अगर पैरेन्काइमा सेल यहाँ पे होगा तो पैरेन्काइमा के तीन टाइप्स हो गए, एक तो क्लोरेनकाइमा, ये वाला जो पूछा है क्लोरेनकाइमा, दूसरा एरेनकाइमा और तीसरा प्रोसेनकाइमा।
और तीसरा प्रोसेनकाइमा। तो क्लोरेनकाइमा में मोस्टली क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होगा, क्लोरोफिल पिगमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होगा। क्लोरेनकाइमा में क्या होगा? क्लोरोफिल पिगमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होगा। <clears throat> एरेनकाइमा, एरेनकाइमा में एयर स्पेस ज़्यादा होगी, यानी अगर ये सेल का बंच होगा तो इनमें क्या होगा? एयर स्पेस होगा। तो एयर स्पेस होने की वजह से ये प्लांट्स यानी एयर एरेनकाइमा टिश्यूज़ ये मोस्टली जो एक्वेटिक प्लांट्स होंगे उनमें ये पाए जाएँगे। जैसे कि लोटस, लोटस ऊपर तैर तैरता है, पानी के ऊपर तैरेगा, तो ये तैरेगा मतलब क्या करेगा? फ्लोट करेगा। फ्लोट किसकी वजह से करेगा? इन सेल की वजह से, एरेनकाइमा की वजह से। और प्रोसेनकाइमा ये कॉम्पैक्ट सेल्स होगी, यानी नज़दीक नज़दीक ऐसे दबे दबे सेल्स होंगे, प्रेशर से ये बनेंगे, इसलिए इन्हें क्या कहेंगे? प्रोसेनकाइमा। और क्लोरेनकाइमा जिनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा, एरेनकाइमा जिनमें एयर कैविटी प्रेजेंट होगा, और जो प्रेशर से बनेंगे वो प्रोसेनकाइमा होगी। और सारे में सारे मोस्टली फोटोसिंथेसिस में टेक पार्ट करेंगे। <clears throat> तो देखिए एक एक पार्ट अगर क्लोरेनकाइमा के बारे में यहाँ पे पूछा है कि जिसमें क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होगा उसके बारे में यहाँ पे पूछा है, तो देखेंगे it is form by the palisade and spongy mesophyll. ठीक, पैलिसेड पैरेन्काइमा और स्पॉन्जी पैरेन्काइमा ये भी दो पार्ट होंगे क्लोरेनकाइमा के। यानी अगर लीफ का हम, अगर ये लीफ होगा, अगर ये लीफ है तो इसका हम अगर सेक्शन लेंगे लीफ का, तो लीफ का सेक्शन लेंगे तो यहाँ पे क्या दिखेगा, ऊपर, ऊपर की साइड में क्यूटिकल मेम्ब्रेन दिखेगा, इसके नीचे एपिथेलियम दिखेगा और उसके नीचे पैलिसेड पैरेन्काइमा दिखेगी। यहाँ पे क्या होगी, पैलिसेड पैरेन्काइमा। ठीक, ये ऐसे पैलिसेड पैरेन्काइमा यहाँ पे हो गया, यानी क्लोरोफिल इसमें ज़्यादा कंटेंट में <coughs> रहेगा। और स्पॉन्जी पैरेन्काइमा, स्पॉन्जी पैरेन्काइमा यहाँ पे ऐसे एयर सैक्स ये बनाएँगे, इसलिए इन्हें क्या कहेंगे, स्पॉन्जी पैरेन्काइमा। ऐसे एयर सैक्स ये यहाँ पे फॉर्म करेंगे, इसलिए इन्हें स्पॉन्जी पैरेन्काइमा कहेंगे। यानी लीफ का जो इंटीरियर होगा, अंदर वाला पार्ट, वो सारा किससे बना होगा, क्लोरेनकाइमा सेल से। तो ये स्टेटमेंट देखते क्या, कौन सा स्टेटमेंट पूछा है, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट होगा। सेकंड देखें, it is a form of parenchyma which contain chloroplast. Yes, chlorenchyma मतलब क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा, ये भी सही है। अगर थर्ड स्टेटमेंट देखिए, it serve to transport organic solute made by photosynthesis.
ठीक, तो ये ऑर्गेनिक सोल्यूट ट्रांसफ़र शिफ्ट करेगा, सोल्यूट शिफ्ट करेगा कि जो फोटोसिंथेसिस से फॉर्म होगा। अगर इसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है, इसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है तो ये फोटोसिंथेसिस करेगा, यानी फूड फॉर्म करेगा और वो फूड एक सेल से दूसरे सेल में शिफ्ट करेगा। यानी थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पे क्या होगा, सही होगा। अब फोर्थ क्या होगा कि it is a thin transparent layer which has chiefly a protective function. तो ये प्रोटेक्टिव फंक्शन नहीं करेगा, ये प्रोटेक्टिव फंक्शन नहीं करेगा। प्रोटेक्टिव फंक्शन कौन सा करेगा, स्क्लेरेनकाइमा और कोलेनकाइमा, ये दोनों प्रोटेक्टिव फंक्शन करेगी। <clears throat> तो इसमें ये ऑप्शन यहाँ पे गलत होगा। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगी, बी, बी यहाँ पे क्लियर होगा, बी यहाँ पे सही रहेगा। <clears throat> ठीक, नेक्स्ट अगर देखें, in blood platelets are required for, अब ब्लड प्लेटलेट्स के आर रिक्वायर्ड फॉर, ये किस किस लिए रिक्वायर्ड रहेगा इन ब्लड। अब ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन इसलिए तो नहीं रहेगा। अब प्लेटलेट्स मतलब क्या होगा, प्लेटलेट्स बताया कि आरबीसीज होगा, अगर आरबीसीज के टुकड़े होंगे, आरबीसीज के टुकड़े हो गए, ये टुकड़े मतलब क्या होंगे, प्लेटलेट्स, ये टुकड़े मतलब क्या होंगे, प्लेटलेट्स। तो अगर आरबीसीज ही ब्रेक है तो वो ऑक्सीजन शिफ्ट नहीं करेगा, ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन ये काम नहीं करेगा, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड को भी शिफ्टिंग का काम ये नहीं करेगा। यानी पहले दो ऑप्शन यहाँ पे गलत हो गए। तो इनिशिएटिंग ब्लड क्लॉटिंग ये होगा, क्लॉटिंग में टेक पार्ट करेगा ये, ये क्लॉटिंग में टेक पार्ट करेगा, यानी ये एक ऑप्शन हो सकता है। फोर्थ ऑप्शन क्या है, इनिशिएटिंग डिग्रेडेशन ऑफ यूरिया। तो प्लेटलेट्स कोई काम नहीं करेगा विदाउट क्लॉटिंग। जब बॉडी में कोई इंजरी होगी तभी ये वहाँ पे आएगा, पूरे प्लेटलेट्स वहाँ पे आएंगे, वहाँ पे क्लॉटिंग का काम करने वाले, <clears throat> और बॉडी में प्लेटलेट्स सिर्फ घूमते रहेंगे, वो यूरिया को डिग्रेड नहीं करेगी, यूरिया को डिग्रेड नहीं करेगी। यानी सही ऑप्शन अगर देखा जाए तो सी यहाँ पे सही होगा, initiation of blood clotting, blood clotting को इनिशिएट ये करने वाला है। To prevent heart problem blood of normal healthy person should have. अब हार्ट प्रॉब्लम को ओ, कम करने के लिए या फिर बचाने के लिए, बचाने के लिए मतलब ना आने के लिए, हार्ट इश्यूज ना आने के लिए blood of normal healthy person should have, जो हेल्दी पर्सन होगा उसके बॉडी में क्या होना चाहिए। तो ऑप्शन दिए low cholesterol level, high H D L level, high V L D L level, high L D L level.
तो यहाँ पे तो पता है कि जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हार्ट डिसीज आने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। तो कोलेस्ट्रॉल यहाँ पे लो लेवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल होगा तो हम उसे एक प्रिवेंटिव मेजर्स कह सकते हैं। तो ये सही रहेगा, पहला ही सही रहेगा, लो कोलेस्ट्रॉल लेवल। अब इसमें <clears throat> अगर दूसरे ऑप्शन देखा जाए, high H D L level, blood में दो तरह के लिपिड्स प्रेजेंट हो गए, एक तो एच डी एल और दूसरा एल डी एल, और L D L is equal to V L D L. ये वी एल डी एल और एच एल डी एल ये नियरली नियर अबाउट सिमिलैरिटी दिखाएगा। V L D L mostly triglycerides ये कन्वर्ट करेगा और एल डी एल ये टोटली कोलेस्टेरॉल ही शिफ्ट करेगा, टोटली ये कोलेस्ट्रॉल ही ये क्या करेगा, शिफ्ट करने वाला है। <clears throat> अब एच डी एल और L D L, H D L मतलब हाई डेंसिटी लिपिड्स, एच डी एल मतलब high density lipids, L D L low density lipids. अब इसमें अगर एल डी एल कोलेस्ट्रॉल लेके जा रहा है तो ये भी हानिकारक होगा, यानी हाई एल डी एल लेवल यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, लो एल डी एल लेवल अगर होता तो ये प्रिवेंटिव मेजर्स यहाँ पे होता। तो ये एक ऑप्शन जो है ये यहाँ पे कट हो जाएगा। वी एल डी एल भी सेम ही होगा, मतलब very low density lipids, very low density lipids, ये भी लो कंटेंट में होना चाहिए तभी ये होगा। और H D L, H D L मतलब हाई डेंसिटी लिपिड्स, तो ये एक ऐसा लिपिड होगा कि जो कोलेस्ट्रॉल बॉडी को रिमूव करता जाएगा अपने बॉडी में से, कोलेस्ट्रॉल बॉडी को रिमूव करता जाएगा अपने बॉडी में से। अगर समझिए एच डी एल अगर कम है तो एल डी एल वहाँ पे ज़्यादा होगा, अगर एच डी एल ज़्यादा है तो एल डी एल वहाँ पे कम होगा, यानी कोलेस्ट्रॉल कम होगा। तो ये हाई एच डी एल लेवल मतलब ये सही रहेगा हार्ट प्रॉब्लम को निगलेक्ट करने के लिए, निकालने के लिए। <clears throat> तो ऑप्शन एक तो फर्स्ट एंड सेकंड ये सही रहेगा यहाँ पे। तो अगर सही ऑप्शन देखा जाए तो ए वन एंड टू ये ऑप्शन सही यहाँ पे रहने वाला है। ठीक ठीक, यहाँ तक जो था वो ऑर्गेनाइजेशन का था। ठीक, अब देखेंगे physiology, Plant physiology <clears throat> के बारे में हम अभी देखेंगे इसके, इसके बाद। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो देखिए, which of the following is not a micronutrient for plants. अब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स ये दो तरह के न्यूट्रिएंट्स यहाँ पे होने वाले, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। ठीक है, अब देखिए माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब जो कम क्वांटिटी में लगने वाला है प्लांट्स को। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब जो कम क्वांटिटी में लगने वाला है। माइक्रो मतलब स्मॉल, स्मॉल क्वांटिटी में वो प्लांट्स के लिए लगने वाला है। और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ये लगने वाला है। <clears throat> तो ऐसे कौन से एलिमेंट हो गए यहाँ पे जो ऑप्शन में दिया है, वो following is not a micronutrient, यानी मैक्रोन्यूट्रिएंट ढूंढना है हमें। ऐसे कौन से एलिमेंट है यहाँ पे कि जो कम क्वांटिटी में नहीं लगने वाले प्लांट को, यानी ज़्यादा क्वांटिटी में लगने वाला है। तो इसमें आयरन, मॉलिब्डेनम, मैंगनीज, मैग्नीशियम <clears throat> ये जो दिया है, इसमें <clears throat> अगर देखें तो आयरन, मॉलिब्डेनम और मैंगनीज ये तीनों कंटेंट क्या करेगी, ये तीनों कंटेंट माइक्रो कंपार्टमेंट में आएगा। ये बहुत कम क्वांटिटी में ये लगने वाला है, आयरन, मॉलिब्डेनम और मैंगनीज। <clears throat> लेकिन अगर इनका डिफिशियंसी हुआ, इनका डिफिशियंसी होगा तो सेल डिवीजन में टेक पार्ट, कोई सेल यहाँ पे सेल डिवीजन नहीं कर सकता, तो ये प्रॉब्लमेटिक हुआ। यानी एंजाइम क्रिएशन में या फिर कोई हार्मोन प्रोडक्शन में ये जो मॉलिब्डेनम या मैग्नीज या फिर आयरन ये टेक पार्ट करने वाले। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम ये मैक्रोन्यूट्रिएंट होगा, तो ये वर्क कहाँ पे करने वाला है। अगर हम क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर देखेंगे तो क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर में मैग्नीशियम ये जो होगा ये कार्बन और हाइड्रोजन ऐसे बहुत सारे बॉन्ड हो गए और इन सबको जोड़ के रखेगा ये मैग्नीशियम। यानी विदाउट मैग्नीशियम क्लोरोफिल का कोई वजूद नहीं होगा। यानी मैग्नीशियम है तो ये कोर एलिमेंट भी कहा जाता है मैग्नीशियम को, मैग्ने, सॉरी, ये अपना क्लोरोफिल का कोर एलिमेंट भी यहाँ पे कहा जाता है। <clears throat> तो विदाउट मैग्नीशियम क्लोरोफिल यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं होने वाला, तो क्लोरोफिल बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगने वाला है। तो मैग्नीशियम ये क्या होगा, मैक्रो न्यूट्रिएंट। ठीक, अगर मैग्नीशियम का डिफिशियंसी हुआ तो क्या होगा यहाँ पे, क्लोरोसिस यानी क्लोरोफिल प्रोडक्शन नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, क्लोरोसिस होना शुरू होगा, chlorophyll deficiency in chlorophyll production. ठीक, तो इसका सही आंसर क्या होगा, magnesium. Which one among the following hormone stimulate the plant cell to grow in a manner such that the plant appears to be bent toward light? ऐसा कौन सा हार्मोन है कि जो प्लांट्स को लाइट की तरफ शिफ्ट करेगा? अगर यहाँ पे विंडो होगा और यहाँ पे कोई, यहाँ पे प्लांट लगा होगा तो ये प्लांट स्ट्रेट नहीं बढ़ेगा, ये प्लांट क्या बढ़ेगा, इस विंडो की तरफ शिफ्ट होगा। तो ये जो मोशन है, ये कर्वेचर है, ये कर्वेचर कौन फॉर्म करने वाला है, ये कर्वेचर कौन सा एलिमेंट या फिर कौन सा हार्मोन यहाँ पे फॉर्म करने वाला है। तो यहाँ पे दिया है cytokinin, auxin, gibberellin, abscisic acid.
तो आंसर होगा ऑक्सिन। ठीक है, ऑक्सिन ये क्या करेगा? <clears throat> लाइट सेंसिटिव हार्मोन होगा। ऑक्सिन क्या होगा? लाइट सेंसिटिव हार्मोन यहाँ पे होगा, वो सिर्फ मेरिस्टेमेटिक सेल में पाया जाएगा। ऑक्सिन या फिर जिब्बरलिन, ये दोनों मेरिस्टेमेटिक सेल में पाए जाएंगे। <clears throat> तो ऑक्सिन, ऑक्सिन मोस्टली क्या होगा? टिप पे होगा। अगर टिप जहाँ पे होगा यहाँ पे ऑक्सिन प्रेजेंट होगा। इसका सेल डिवीजन ये बहुत ज़्यादा फॉर्म करेगा और सेल डिवीजन फॉर्म करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, और एनर्जी कहाँ से मिलने वाला है? लाइट से। तो जहाँ पे लाइट होगा ये वहाँ पे बेंड होने वाला है। ये क्या करेगा? वहाँ पे बेंड होगा, अट्रैक्ट करेगा उसको, लाइट इसको अट्रैक्ट करने वाला है। अगर साइटोकाइनिन देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, इसका जो आंसर होगा ये ऑक्सिन होगा कि ऑक्सिन इसको लाइट की तरफ बेंड करेगा। अगर साइटोकाइनिन होगा, साइटोकाइनिन सेल डिवीजन में टेक पार्ट करेगा। साइटोकाइनिन क्या करेगा? सेल डिवीजन में टेक पार्ट करेगा, यानी ये भी ग्रोथ हार्मोन ही होगा। जिब्बरलिन भी ग्रोथ हार्मोन होगा। जिब्बरलिन क्या करेगा? अगर ये प्लांट का कोई पार्ट होगा, इसमें दो पार्ट होंगे, नोड और इंटरनोड, दो पार्ट होंगे, तो मोस्टली ऑक्सिन किस में रहेगा? ये नोड पार्ट में रहेगा। ये नोड जो पार्ट होगा इसमें ये रहेगा, और जिब्बरलिन इंटरनोड का डेवलपमेंट करता रहेगा। <clears throat> इंटरनोड का हाइट ये बढ़ाता रहेगा, लेकिन एक हद तक इंटरनोड का ये हाइट बढ़ाता रहेगा। <clears throat> और नोड में जिब्बरलिन रहेगा, मतलब यहाँ से बड, कोई ब्रांचेस या फिर यहाँ से कोई फ्लावर भी यहाँ पे डेवलप हो सकता है। ऑक्सिन का वही काम है कि बड फॉर्म करना और उसको ग्रोथ दिखाना। <clears throat> इसमें जो एब्सिसिक एसिड होगा ये इनहिबिटरी फंक्शन दिखाएगा। एब्सिसिक एसिड ये क्या करेगा? ग्रोथ को स्टॉप करने वाला ये फंक्शन दिखाएगा एब्सिसिक एसिड। तो ये स्टॉप करने वाला फंक्शन दिखाएगा तो प्लांट का ग्रोथ कैसे होगा? यहाँ पे प्लांट का ग्रोथ कैसे होगा? तो एब्सिसिक एसिड ये एक ऐसा यूनिक हार्मोन होगा कि जो सीड की डॉर्मेंसी को मेंटेनेंसी देगा। <clears throat> यानी अगर कोई सीड आपने घर में लाया, किसी भी प्लांट का अगर सीड आपने घर में लाया और वो प्रिजर्व करके रखा दो महीना, उसको लगाया ही नहीं, उसको कोई न्यूट्रिएंट दिया ना कुछ दिया, कुछ नहीं दिया, तो भी वो जिंदा रहेगा। किसकी वजह से? एब्सिसिक एसिड की वजह से। एब्सिसिक एसिड ये डॉर्मेंसी हार्मोन भी इसे कहेंगे। एब्सिसिक एसिड को ये सीड का डॉर्मेंसी मेंटेन रखेगा। सीड जितने भी अगर साल भर भी पुराना होगा, अगर सॉइल में गिरा गिर गया तो एब्सिसिक एसिड ये यहाँ पे कम होगा, ऑक्सिन जिब्बरलिन साइटोकाइनिन वहाँ पे बढ़ता जाएगा। ठीक, तो ये डॉर्मेंसी हार्मोन भी होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा ये ऑक्सिन होगा।
देखिए next, which of the following statement about sexual reproduction in flowering plants are correct. अब फ्लावरिंग प्लांट्स में सेक्सुअल Reproduction जो होगा उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए, इस इनमें कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है वो बताना है। तो पहले आपको फ्लावर का स्ट्रक्चर <clears throat> जानना होगा। अगर फ्लावरिंग प्लांट में सेक्सुअल Reproduction करने का सिर्फ एक ही जरिया होगा वो है फ्लावर। फ्लावरिंग प्लांट में सिर्फ फ्लावर ही ऐसा होगा जो सेक्सुअल Reproduction कर सकता है। <clears throat> तो अगर फ्लावर का स्ट्रक्चर हम देखेंगे तो ये पेडिसेल होगा, इसके ऊपर ग्रीनिश पार्ट होगा, इसे क्या कहेंगे? कैलिक्स। इसे क्या, क्या कहेंगे? कैलिक्स। कैलिक्स के ऊपर ये ऐसा पार्ट होगा, ठीक, इसे करोला, इसे क्या कहेंगे? करोला। करोला के बीच में ये ऐसे पार्ट होंगे, इन्हें एंड्रोशियम कहेंगे। एंड्रोज, एंड्रोज मतलब मेल पार्ट। ये क्या होगा? एंड्रोशियम। ये क्या होगा? एंड्रोशियम। <clears throat> और नहीं, ये नहीं, ये लिए इसके बीच में ये एक ओवरी होगा, स्टिग्मा, स्टाइल होगा और स्टिग्मा होगा। ये तीनों पार्ट मिला के गाइनोशियम बनेगा। इन तीनों, तीनों पार्ट मिला के क्या बनेगा? गाइनोशियम। गाइनोशियम ये फीमेल पार्ट होगा, गाइनोज मतलब फीमेल। तो यहाँ पे दो मेन पार्ट हो गए, रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गए, एंड्रोशियम और गाइनोशियम। और गाइनोशियम, ये दो रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गए। और सपोर्टिव पार्ट कैलेक्स और करोला, ये दो सपोर्टिव पार्ट हो गए। कैलेक्स सपोर्ट देगा जब फ्लावर बड कंडीशन में होगा, करोला कलरफुल होगा जो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करेगा और पॉलिनेशन में टेक पार्ट करेगा। ये जो दिख रहा है इतना पार्ट, इतना पार्ट को हम क्या कहेंगे? स्टैमिन। स्टैमिन के दो कंपार्टमेंट हो गए, एक तो जो नीचे वाला दिया है ये फिलामेंट होगा और ऊपर वाला anther. Anther pollen grain present करेगा, फॉर्म करेगा। और दूसरा अगर देखा जाए यहाँ पे ये वाला पार्ट, इसे क्या कहेंगे? कार्पेल्स। इसे क्या कहेंगे? कार्पेल। इसमें तीन पार्ट हो गए, नीचे वाला बल्जी पार्ट होगा ओवरी, उसके ऊपर स्टाइल जो लंबा पार्ट होगा और इसके ऊपर एक स्टिकी पार्ट होगा वो स्टिग्मा होगा। यानी स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, यानी ये ओवरी होगा, ठीक है। <clears throat> Ovary में ओविल्स होंगे, ओवरी में ओविल्स होंगे। तो ओविल्स ये हैप्लॉइड नेचर दिखाएगा और जो Pollen grain, sorry anther, anther जो पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करेगी वो भी क्या होगी, हैप्लॉइड होगी। यानी ओवरी में ओव्यूल्स और पोलन, पोलन ग्रेन में एंथर्स, ये क्या होगी, सॉरी एंथर में पोलन ग्रेन्स, ये क्या होगी, हैप्लॉइड नेचर दिखाएगी। पोलन ग्रेन्स और ओव्यूल ये हैप्लॉइड नेचर यहाँ पे दिखाने वाले। ठीक, तो ये था एक टेंटेटिव स्ट्रक्चर। तो इसके बारे में अभी देखेंगे कि ऑप्शन कौन कौन से सही होंगे। तो stamen is present in the centre of the flower. Stamen ये फ्लावर के सेंटर में प्रेजेंट रहेगा, ये स्टेटमेंट दिया है। तो स्टैमिन मतलब क्या होगा, जिसमें ये पार्ट है और ये पार्ट है, ठीक, यानी फिलामेंट है और एंथर है, <clears throat> फिलामेंट है और एंथर है, और एंथर में पोलन ग्रेन प्रेजेंट हो गए। तो ये स्टैमिन फ्लावर के सेंटर में ही प्रेजेंट होगा ऐसा नहीं है। तो अगर ये फ्लावर होगा तो ये फ्लावर के सेंटर में होगा, तो ये और ये स्ट्रक्चर तो रिजेंबल नहीं कर रहा है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो होगा वो गलत हो जाएगा। वो फर्स्ट स्टेटमेंट ही क्या होगा, गलत होगा कि सेक्सुअल Reproduction में फ्लावरिंग प्लांट्स कौन से, ये जो स्टेटमेंट दी इसमें कौन सा करेक्ट है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो होगा ये गलत होगा। यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे गलत होगा। सेकंड अगर देखें स्टैमिन प्रोड्यूस पोलन ग्रेन्स, ये सही होगा क्योंकि एंथर एक स्टैमिन का पार्ट होगा, स्टैमिन पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करेगा। The swollen bottom part of carpel is the ovary. Carpel का जो नीचे वाला सोलन पार्ट होगा उसे ओवरी कहेंगे, उसे ओवरी कहेंगे। तो ये सही पार्ट होगा, इसे इस, इस पार्ट को ही हम क्या कहेंगे, ओवरी। तो ये सही होगा यहाँ पे। <clears throat> तो और फोर्थ अगर देखें तो fusion of germ cells give rise to zygote, ये भी सही रहेगा। Fusion of germ cell, germ cell मतलब पोलन प्लस एम्ब्रियो, एम्ब्रियो मतलब, ये अपना ovule, pollen grains plus ovule, ovule में एग सेल होगा, ओव्यूल में एग सेल यानी पोलन ग्रेन में मेल गैमेट होगी। इन शॉर्ट अगर देखा जाए तो male gametes plus egg cell, male gametes plus egg cell, ये दोनों को मिला के यहाँ पे जाइगोट फॉर्म होने वाला है। और मेल गैमेट्स <clears throat> ये क्या है, जर्म सेल, और एग सेल भी क्या है, जर्म सेल, दोनों मिला के यहाँ पे <clears throat> जाइगोट फॉर्म होने वाला है। तो ये स्टेटमेंट भी सही रहेगा, यानी सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे गलत होगा। तो ऑप्शन कौन सा सही रहेगा, two, three and four, option A यहाँ पे सही रहेगा, ऑप्शन ए यहाँ पे सही रहेगा। तो देखेंगे अभी नेक्स्ट क्वेश्चन।
Which one among the following is plant hormone? अब अभी पीछे पीछे वाले क्वेश्चन में ही देख लिया कि प्लांट हार्मोन कौन कौन से होंगे। ये तो पता है कि जिब्बरलिन ही प्लांट हार्मोन होगा। इंसुलिन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन ये प्लांट हार्मोन नहीं होंगे। इंसुलिन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन ये एनिमल हार्मोन्स होंगे। इंसुलिन क्या करेगा? इंसुलिन ग्लूकोज लेवल को मेंटेन रखेगा। ब्लड में जो ग्लूकोज लेवल होगा उसे मेंटेन रखने का काम इंसुलिन करेगा। थायरोक्सिन बॉडी का मेटाबॉलिज्म मेंटेन रखेगा, बॉडी का हार्ट बीट्स, बॉडी का मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन, बॉडी का सूचर, ये मेंटेन रखने का काम थायरोक्सिन का होगा। और एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन ये स्टेरॉयड हार्मोन होगा फीमेल बॉडी में। एस्ट्रोजन ये स्टेरॉयड हार्मोन होगा फीमेल बॉडी में कि जो ओवा प्रोडक्शन में टेक पार्ट करेगा। जब भी ओवा प्रोडक्शन होगा तो एस्ट्रोजन वहाँ पे प्रेजेंसी दिखाएगा। ठीक, ये तीनों क्या हो गए? एनिमल हार्मोन हो गए। प्लांट हार्मोन सिर्फ एक ही होगा, जिब्बरलिन, जिसका फंक्शन बताया था, ये सेल डिवीजन में टेक पार्ट करेगा। साइटोकाइनिन, जिब्बरलिन, ऑक्सिन, ये तीनों प्लांट ग्रोथ में टेक पार्ट करने वाले। Gametophytes of sexually reproducing flowering plants are. अब यहाँ पे गैमेटोफाइट मतलब क्या होगा? दो तरह के होंगे, एक तो स्पोरोफाइट और दूसरा गैमेटोफाइट। स्पोरोफाइट और दूसरा गैमेटोफाइट। इसमें फाइट, फाइट मतलब क्या होगा? प्लांट बॉडी। फाइट मतलब प्लांट बॉडी, ऐसा प्लांट बॉडी कि जो गैमेट प्रोड्यूस करने वाला है, ऐसा प्लांट बॉडी कि जो गैमेट प्रोड्यूस करने वाला है उसे क्या कहेंगे? गैमेटोफाइट। और स्पोरोफाइट मतलब plant body which is produce the spores, which can produce spores. तो यहाँ पे पूछा गया कि gametophyte of sexually reproducing flowering plant are, ये क्या होगा? हैप्लॉइड होगा, डिप्लॉयड होगा, टेट्राप्लॉइड होगा या पॉलीप्लॉइड होगा। ऑब्वियसली अगर गैमेट फॉर्म कर रहा है तो गैमेट क्या होगी? हैप्लॉइड ही होगी, डिप्लॉइड तो नहीं होगी। गैमेट क्या होगी? हैप्लॉइड होगी। तो यहाँ पे ये सीधा ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है आपको हैप्लॉइड। डिप्लॉइड यहाँ पे नहीं होगा, डिप्लॉइड ये क्या होगा? बॉडी सेल्स यहाँ पे फॉर्म हो गया, यानी स्पोरोफाइट यहाँ पे डिप्लॉइड होने वाला है। टेट्राप्लॉइड, टेट्राप्लॉइड, टेट्राप्लॉइड यहाँ पे एम्ब्रियो सैक में डिप्लॉइड न्यूक्लियस फर्टिलाइज होने के बाद जो फॉर्म होगा वो टेट्राप्लॉइड होगा। यानी अगर एम्ब्रियो सैक देखिए इसमें डिप्लॉइड न्यूक्लियस अंदर होगा, जब एक मेल गैमेट्स इसको फ्यूज करेगा तो ये ट्रिप्लॉइड नेचर दिखाएगा, ये ट्रिप्लॉइड नेचर दिखाएगा, और सॉरी टेट्राप्लॉइड, ये ये ट्रिप्लॉइड नेचर दिखाएगा। टेट्राप्लॉइड अलग सा होगा, टेट्राप्लॉइड मतलब फोर एन, टेट्राप्लॉइड मतलब फोर एन। ये अगर कंडीशन <coughs> किसी Animals में आए तो ये डिसीजेबल कंडीशन होगा, ये कंडीशन डिसीजेबल कंडीशन होगा। टेट्राप्लॉइड मतलब अगर समझिए हम बोलेंगे एक्स एक्स और एक्स वाई ये क्रोमोसोम होगा, ठीक, ये डिप्लॉयड होगा, ये भी डिप्लॉयड होगा, लेकिन कुछ कंडीशन अगर ऐसे हुए कि जब हम गैमेट सेपरेट करेंगे तो ये एक्स एक्स ये ऐसा आएगा और यहाँ पे कोई गैमेट्स नहीं आएगा, और एक्स और वाई ये गैमेट सेपरेट हो गए, ठीक। जब ये कंबाइन होगा एक्स एक्स एक्स, इसे क्या कहेंगे? टेट्राप्लॉइड, इसे क्या कहेंगे? टेट्राप्लॉइड, सॉरी ट्रिप्लॉइड, इसे क्या कहेंगे? ट्रिप्लॉइड क्रोमोसोम, ठीक है। तीन क्रोमोसोम यहाँ पे दिख रहा है, ट्रिप्लॉइड क्रोमोसोम। टेट्राप्लॉइड मतलब इसमें और एक अगर ऐड कर दिया, लेकिन ये कंडीशन एनिमल में नहीं मिला। ट्रिप्लॉइड कंडीशन एनिमल में मिल सकता है, लेकिन टेट्राप्लॉइड कंडीशन एनिमल में नहीं मिलेगा। अगर टेट्राप्लॉइड कंडीशन कहीं मिल रहा है <coughs> तो वो एनिमल जिंदा नहीं रहेगा, या फिर पॉलीप्लॉइड कंडीशन, पॉलीप्लॉइड कंडीशन या फिर टेट्राप्लॉइड कंडीशन ये प्लांट्स में मिल सकता है। पॉलीप्लॉइड कंडीशन या फिर टेट्राप्लॉइड कंडीशन ये प्लांट्स में मिल सकता है, इन्हें बनाया भी जा सकता है आर्टिफिशियली। जब हम टेट्राप्लॉइड या फिर पॉलीप्लॉइड कंडीशन प्लांट में हम बनाएंगे तो उसका फ्रूट प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगा, यानी अगर नॉर्मल प्लांट पे इतना फ्रूट आ रहा है तो पॉलीप्लॉइड प्लांट में इतना बड़ा फ्रूट आएगा, <clears throat> यानी फ्रूट का क्वांटिटी बढ़ जाएगा, फ्रूट का जो एरिया है वो बढ़ जाएगा पॉलीप्लॉइडी में, ठीक। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Haploid. Gametophyte sexual reproduction flowering plants are haploid, ये हैप्लॉइड हो गए। तो अगर नेक्स्ट देखेंगे तो the seeds of flowering plants are made up of, flowering plants में जो सीड होगी वो किससे बना होगा? अब सीड का अगर स्ट्रक्चर देखिएगा तो सीड के बाहर कोई भी सीड ले लो, उसके बाहर एक कवरिंग होगा, उसके बाहर एक कवरिंग होगा। अब उस कवरिंग में एंडोस्पर्म होगा, उस कवरिंग में एंडोस्पर्म होगा, और मोनोकॉट होगा तो एंडोस्पर्म होगा, एंडोस्पर्म होगा। उसके बाद इसमें कॉटिलिडॉन होगा, मोनोकॉट होगा तो उसमें क्या होगा? कॉटिलिडॉन, जिसे स्कुटेलम भी कहेंगे, जिसे स्कुटेलम भी कहेंगे। <clears throat> स्कुटेलम ध्यान में रखना, मोनोकॉट में स्कुटेलम ये एक ही कॉटिलिडॉन प्रेजेंट होगा जिसका नाम स्कुटेलम होगा। अब स्कुटेलम में यहाँ पे दो कंपार्टमेंट होगा, एक तो प्लूम्यूल और रेडिकल, प्लूम्यूल और रेडिकल, <clears throat> ये दो कंटेंट हो गए। इन्हें क्या कहेंगे? एम्ब्रियो।
इसे क्या, क्या कहेंगे? एम्ब्रियो। <clears throat> ठीक, अब देखिए एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म ये क्या, ये क्या करेगा? फूड स्टोर करेगा। जब भी स्कूटेलम को ज़रूरत पड़ेगी एंडोस्पर्म इसे फूड प्रोवाइड करेगा और ये फूड एम्ब्रियो को प्रोवाइड करेगा। जब तक इसे न्यूट्रिएंट बाहर से नहीं मिल रहे तब तक इसे स्कूटेलम और एंडोस्पर्म फूड प्रोवाइड करता रहेगा। ठीक, तो अब देखिए कि अगर ये, ये मोनोकॉट का होगा, ये मोनोकॉट सीड का होगा। अगर डाइकॉट सीड का हम देखेंगे तो डाइकॉट सीड में क्या होगा, ये दो ऐसे कॉटिलॉन होंगे, यहाँ पे प्लूमुल और रेडिकल ऐसे यहाँ पे हो गए, तो ये पूरा क्या होगा, एम्ब्रियो, ये कॉटिलिडॉन, इसमें क्या होंगे, एंडोस्पर्म, <clears throat> इसमें क्या होगा, एंडोस्पर्म यानी रिजर्व फूड मटेरियल होगा। और अगर ये कॉम्पैक्ट किया जाए तो इसके बाहर एक कवरिंग होगा, इसके बाहर एक सीड कोट जिसे बोलेंगे। तो अगर ऑप्शन में देखा जाए तो seed of flowering plant are made up of, seed किस किस से फॉर्म होगा, एक तो एंडोस्पर्म होगा, एम्ब्रियो, हाँ ये एम्ब्रियो होगा, ठीक, फूड रिजर्व यानी कॉटिलिडॉन होगा, और सीड कोट यानी आउटर कवरिंग होगा। ये सही हो रहा है, ये यही सही रहेगा। इसमें ओवरी और ओवरी वॉल इन्वॉल्व होगा, <clears throat> ओवरी और ओवरी वॉल इन्वॉल्व होगा, लेकिन ये <clears throat> बाद में कन्वर्ट होगा सीड कोट में, ये बाद में कन्वर्ट होगा सीड कोट में। कॉटिलिडॉन्स, सिर्फ कॉटिलिडॉन्स नहीं होंगे, ओनली कॉटिलिडॉन्स यहाँ पे कोई सीड में नहीं होंगे, और सिर्फ जाइगोट यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे जाइगोट और कॉटिलिडॉन दोनों चाहिए। अरे तू रुक यार, यहाँ पे जाइगोट और कॉटिलिडॉन ये दोनों यहाँ पे चाहिए। <clears throat> ठीक, तो सही ऑप्शन कौन सा होगा यहाँ पे, embryo, food reserves and seed coat, ये तीनों सीड कोट में एंट्री यानी सीड कोट में, सीड में प्रेजेंस ही दिखाएंगे। नेक्स्ट अगर देखें तो in plants which one of the following gases is release during photosynthesis. Photosynthesis में ऐसा कौन सा गैस है जो रिलीज करेगा? अगर फोटोसिंथेसिस का हम रिएक्शन देखेंगे तो क्या होगा, देखिए वाटर होगा लगेगा, ठीक, इसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड लगेगा, ठीक, अब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ सनलाइट और क्लोरोफिल, ये दोनों लगेगा, यानी चार कंपोनेंट होने ही चाहिए। अब ये कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज में, ये कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज में, ठीक, <coughs> CO2 और वाटर को मिला के ये ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा और रिलीज करेगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन ये क्या करेगा, लिबरेट करेगा और एटीपी फॉर्म कर रहा है, एनर्जी फॉर्म यहाँ पे करेगा। तो यहाँ पे जो गैस मॉलिक्यूल है ये रिलीज हो रहा है फोटोसिंथेसिस में, ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन जो है वो रिलीज यहाँ पे हो रहा है। तो फोटोसिंथेसिस जब भी होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड इन होगा और ऑक्सीजन आउट होगा। तो रिलीज यहाँ पे पूछा है गैस कौन सा रिलीज होगा, तो यहाँ पे ऑक्सीजन यहाँ पे रिलीज होने वाला है। यूज कौन सा होने वाला है, कार्बन, अरे यार कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे यूज होने वाला है। ठीक, यहाँ पे हाइड्रोजन भी यूज होगा, लेकिन जो वाटर से हाइड्रोजन निकलेगा, जो वाटर से हाइड्रोजन निकलेगा वो यहाँ पे एंट्री करेगा, यानी ग्लूकोज फॉर्मेशन में टेक पार्ट ये नहीं करेगा, ये प्रॉपर फोटोसिंथेसिस रिएक्शन में ये टेक पार्ट करने वाला है। और मीथेन, मीथेन ये अलग सा होगा। मीथेन <coughs> मैन्योर प्रोडक्शन जब होगा तो जो गैस प्रोड्यूस होगा वो मीथेन यहाँ पे होगा। ये मीथेन को बायोगैस भी कहेंगे या फिर गोबर गैस, जो गोबर से ज़्यादा क्वांटिटी में हम ले सकते हैं मीथेन को, वो जलाने के लिए भी यूज़ होगा, हाउस होल्ड प्रोडक्शन में भी हम उसे यानी यूज़ कर सकते हैं, हाउस होल्ड में भी यूज़ हम कर सकते हैं जलाने के लिए। जैसे अभी एलपीजी करते हैं वहाँ पे मीथेन भी हम या फिर बायोगैस हम यूज़ कर सकते हैं वहाँ पे। ठीक, नेक्स्ट अगर देखें तो carbon and energy requirement of autotrophic organism are fulfil by. अब आंसर तो इजी है, carbon on and energy requirement of autotrophic organism. Autotrophic organism में ऐसा कौन सा मटेरियल होगा, ऐसा कौन सा रिएक्शन होगा जिसमें कार्बन और एनर्जी फॉर्म होगा या फिर रिक्वायर्ड होगा, कार्बन और एनर्जी रिक्वायर्ड होगा, तो मोस्टली ये फोटोसिंथेसिस है। फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड होगा और <clears throat> वहाँ पे क्लोरोफिल या फिर सनलाइट यूज़ होने वाला है, मतलब क्या होने वाला है वहाँ पे एनर्जी यूज़ होने वाला है। तो बाकी के ऑप्शन क्या है, बाकी के ऑप्शन जो है ग्लूकोनियोजेनेसिस या फिर ग्लाइकोजेनेसिस, ये जो ऑप्शन है ये अब देखा जाए <clears throat> तो फोटोसिंथेसिस जब होगा तो फोटोसिंथेसिस से यहाँ पे ग्लूकोज फॉर्म होने वाला है। ठीक, अरे यार फोटोसिंथेसिस से यहाँ पे ग्लूकोज फॉर्म होने वाला है, ये ग्लूकोज फॉर्म होगा पायरुविक एसिड में, ये ग्लूकोज कन्वर्ट होगा पायरुविक एसिड में और pyruvic acid acetyl coenzyme A में कन्वर्ट होगा और ये क्रेब्स साइकिल में एंट्री करेगा, ये क्रेब्स साइकिल में एंट्री करेगा और Krebs cycle electron transport system से जुड़ा होगा, यानी ग्लाइकोलिसिस ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ये तीनों फॉर्म करेंगे यहाँ पे एटीपी। ये तीनों फॉर्म क्या करने वाले, यहाँ पे एटीपी जनरेट करने वाले। अब ग्लूकोनियोजेनेसिस मतलब ये उल्टा मैकेनिज्म होगा। ग्लूकोनियोजेनेसिस मतलब क्या होगा, ये उल्टा मैकेनिज्म होगा। पायरुविक एसिड का कन्वर्जन ग्लूकोज में करना। ग्लूकोनियोजेनेसिस मतलब क्या होगा, ग्लूकोज फॉर्म कहाँ से, सेल से। सेल से ग्लूकोज फॉर्म होगा, किससे फॉर्म होगा, पायरुविक एसिड से ही फॉर्म होगा। तो ये ग्लूकोज क्यों फॉर्म होगा, स्पेशली ये मैकेनिज्म एनिमल बॉडी में फॉर्म होने वाला है। स्पेशली ये मैकेनिज्म एनिमल बॉडी में फॉर्म होगा। तो ये ग्लूकोज कब फॉर्म होगा, जब हमारे बॉडी में एनर्जी की कम, कमी होगी। <coughs> तो एनर्जी की कमी, तो ये ग्लूकोज फॉर्म होगा। तो ये ग्लूकोज किस लिए, किस लिए फॉर्म होगा, ब्रेन के फंक्शनिंग के लिए। हमारा ब्रेन सबसे ज़्यादा ग्लूकोज खाने वाला एक पार्ट होगा, सबसे ज़्यादा ग्लूकोज वो एब्सॉर्ब करेगा एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। तो ग्लूकोज अगर ब्रेन में ग्लूकोज की क्वांटिटी कम हो गई तो ब्रेन डिस्टर्ब हो सकता है, कन्वल्जन भी हो सकता है इसमें, <coughs> चक्कर वगैरह आ सकते हैं इसमें। तो ऐसा ना हो, इसलिए पायरुविक एसिड से ग्लूकोज कन्वर्ट होना मतलब ग्लूकोनियोजेनेसिस। ग्लाइकोजेनेसिस, अब देखेंगे यहाँ पे जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, यहाँ भी जेनेसिस मतलब क्या होगा, फॉर्मेशन, सिंथेसिस मतलब भी फॉर्मेशन होगा। अब ग्लाइकोनियोजेनेसिस मतलब यहाँ पे फॉर्म हो रहा है ग्लाइकोजन, यहाँ पे क्या फॉर्म हो रहा है, ग्लाइकोजन, ग्लूकोज का कॉम्पैक्ट फॉर्म, ग्लूकोज का कॉम्पैक्ट फॉर्म, यानी ग्लूकोज का अगर कोई ज़रूरत है नहीं तो ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट होगा, ग्लाइकोजन में। ग्लूकोज का कन्वर्जन ग्लाइकोजन में होना, ये क्या है, ग्लाइकोजेनेसिस। ये क्या होगा, ग्लाइकोजेनेसिस। और ग्लाइकोजन का कन्वर्जन फैट्स में हो सकता है बाद में, ठीक। तो यहाँ पे सही जो ऑप्शन होगा वो फोटोसिंथेसिस ऑप्शन होगा, <clears throat> जिसमें कार्बन और एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगा, स्पेशली ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म में, वो फोटोसिंथेसिस होगा, ठीक। नेक्स्ट अगर देखेंगे तो growth of plant is smooth with complete fertilizers. हाँ सही है, अगर फर्टिलाइजर्स होगा तो ग्रोथ, प्लांट का ग्रोथ सही होगा। A complete fertilizer always contain N P and K. अब हम देख सकते हैं कि कंप्लीट फर्टिलाइजर में ऑलवेज एन पी के होना ही चाहिए, होना ही चाहिए, लेकिन ये ऑलवेज होगा ही ऐसा नहीं है। इसमें सल्फर भी हो सकता है, इसमें कैल्शियम भी हो सकता है, ठीक है। यानी कंप्लीट फर्टिलाइजर अगर देखिए तो एन पी के तो होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ सल्फर कैल्शियम भी होना चाहिए, तब ये कंप्लीट होगा। अब सिर्फ फर्टिलाइजर लेंगे तो एन पी के ये होना चाहिए वहाँ पे, ठीक। तो ये देखेंगे क्या है। <clears throat> Both statement are individually true, ये सही है, दोनों स्टेटमेंट इंडिविजुअली तो ट्रू है। And statement second is correct explanation of statement one. Statement second ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा स्टेटमेंट वन का। तो स्टेटमेंट सेकंड ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन स्टेटमेंट वन का तो है नहीं, क्योंकि कंप्लीट फर्टिलाइजर यहाँ पे दिया है और कंप्लीट फर्टिलाइजर में एनपीके ही होगी, ऐसा इन्होंने <clears throat> कहा है, तो ये ऑप्शन सही नहीं, ठीक है। आगे के देखिए, both the statement are individual true but statement second is not the correct explanation of statement one, ये हो सकता है। Statement one is true but नहीं, ये नहीं, ये दो तो गलत है नीचे वाले, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट सही है, <clears throat> लेकिन स्टेटमेंट सेकंड ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन स्टेटमेंट फर्स्ट का नहीं है। Growth of plant is smooth with complete fertilizers होगा, लेकिन सिर्फ उसमें एनपीके ही होगा ऐसा नहीं है। एनपीके के सिवा सल्फर होगा, कैल्शियम होगा, आयरन होगा, मैग्नीशियम होगा, ये सारे कंटेंट होने चाहिए, तब वो ग्रोथ स्मूथ होगा। ठीक, तो इसका ऑप्शन क्या आएगा, बी, बी ए यहाँ पे सही होगा। ठीक, ओके, यही तक क्वेश्चन थे। यहाँ ये दो टॉपिक के क्वेश्चन हमने आज ले लिए। अगर इन क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम होगा और क्वेश्चन के कोई भी ऑप्शन में अगर प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हो। और अगर चैनल बायो अड्डा ये चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कीजिएगा। <clears throat> कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट करो प्लीज़, ठीक है। लाइक भी कर, कर सकते हो और आपके ग्रुप में शेयर भी कर सकते हो, ठीक। Thank you.